गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं शिवम आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपनी YouTube channel The_Fire Study पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा, सुबह मॉर्निंग में 11 बजे आपकी daily current affairs, weekly current affairs की वीडियो आती है और रात में 9 बजे जीके की वन लाइनर वीडियो आती है। तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको 22 फ़रवरी से लेके 28 फ़रवरी 2019 का फरवरी लास्ट वीक का करंट अफेयर्स बताने वाला हूं, जिसमें मैंने 35 महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल किए हैं। चलिए आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में किसे प्यूमा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो मैंने आपको जो ब्रांड एम्बेसडर वाली वीडियो बताई थी, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो playlist में जाएं और वहां से डेली करंट अफेयर्स की वीडियो में देखेंगे, उनको ब्रांड एम्बेसडर वाली वीडियो दिख जाएगी। वहाँ से मैंने 25 से 30 ऐसे ब्रांड एम्बेसडर बना-, बताए हैं जिसका इंपॉर्टेंट बहुत है आपकी एग्जाम्स की दृष्टि से। तो आज का हमारा जो पहला प्रश्न है उसका सही उत्तर है मैरी कॉम। प्यूमा इंडिया इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई हैं मैरी कॉम को। आप सबको पता होगा कि मैरी कॉम प्यूमा के साथ साथ बीएसएनएल और ट्राइब्स इंडिया की भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। आपको बता दें जानकारी के लिए कि मैरी कॉम मणिपुर से बिलोंग करती हैं और इन्होंने 6 बार मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक जीता है और मुक्केबाजी में विश्व विजेता यानी विश्व में प्रथम स्थान पर हैं इस समय मैरी कॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रसिद्ध लेखक नामवर सिंह का निधन हो गया है, ये किस भाषा के लेखक थे? इसका सही उत्तर है ये हिंदी भाषा के लेखक थे और इनकी एक कविता का नाम है कविता एक नया प्रतिवाद, जिसको 1971 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है। तो आप लोग याद करिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध जलवायु वैज्ञानिक वालेस स्मिथ वोकर का हाल ही में निधन हो गया। इन्होंने निम्न में से किस शब्द का प्रचलित किया? तो वालेस स्मिथ वोकर बहुत ही इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक हैं, इनकी हाल ही में निधन हो गई है। तो आपको बताना है ये किस फील्ड में इन्होंने काम किया है। तो इन्होंने ग्लोबल वार्मिंग शब्द को प्रचलित किया था। ग्लोबल वार्मिंग शब्द को प्रचलित किया था किसने? वालेस स्मिथ वॉकर ने, जिनका हाल ही में निधन हो गया। आपको बता दूं कि कार्बन आ-, आज धरती पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है बढ़ती जा रही है, जिससे धरती का तापमान भी बढ़ता जा रहा है। इसी को हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। आपके परीक्षा में जरूर पूछा गया था, पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था कि ग्लोबल वार्मिंग का क्या कारण है। इसका सही कारण है कि कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा से धरती पर तापमान बढ़ता जा रहा है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग का खतरा मंडरा रहा है।
<coughs> सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 फरवरी को किस देश के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान एक दिन की यात्रा पर नई दिल्ली पहुंचे? तो आपको बताना है किस देश के वो क्राउन प्रिंस हैं, तो वो हैं सऊदी अरब के। सऊदी अरब, सऊदी अरब जहाँ की राजधानी रियाद है और वहाँ की करेंसी रियाल है और संसद का नाम मजलिस अल शूरा। मोहम्मद बिन सलमान जो है भारत की नई दिल्ली पर एक दिन की यात्रा की है, जिसमें उन्होंने आईएसए पर हस्ताक्षर किया। आईएसए का मतलब होता है international solar alliance, international solar alliance. और ऐसा करने वाला सऊदी अरब विश्व का तिहत्तरवां देश बन गया है जो आईएसए पर हस्ताक्षर किया है। आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसका मुख्यालय गुड़गांव में है और कोई ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका मुख्यालय भारत में है, वो आईएसए है, international solar alliance, Gurugram Haryana में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई 2018-19 के लिए सरकार को कितने रुपए अंतरिम लाभांश इंटरनल डिविडेंड के रूप में भुगतान करेगी? तो आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है 2018-19 के लिए सरकार को अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का अंतरिम लाभांश देगी। कितना? अट्ठाईस हज़ार करोड़। आपको पता होगा कि आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर बन गए हैं शक्तिकांत दास और आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले फुल डोम थ्री डी थिएटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका सही उत्तर है पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता। कोलकाता में फुल डोम थ्री डी थिएटर का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 फरवरी को किस देश में फेस्टिवल ऑफ इंडिया की शुरुआत हुई? तो 19 फरवरी को नेपाल में फेस्टिवल ऑफ इंडिया की शुरुआत हुई। ऐसा करने वाला नेपाल एक देश बन गया है जो कि भारत और नेपाल के रिश्तों को बताएगा अब नई पीढ़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूलों में बेहतर डिजिटल शिक्षा प्रदान करने हेतु किस मंत्रालय ने operation digital board, operation digital board launch किया है? तो इसका सही उत्तर है किस मंत्रालय ने? एम एच आर डी। आप सोच रहे होंगे ये क्या है, कौन सा मंत्रालय? एम एच आर डी, इसका पूरा नाम होता है ministry of human resources and development. Ministry of human resources and development, इसको हिंदी में कहेंगे मानव संसाधन विकास मंत्रालय। और इसके मंत्री हैं कैबिनेट मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और इन्होंने ही ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड लॉन्च किया है जो कि सरकारी स्कूलों में लागू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के फ्रेमवर्क में हस्ताक्षर करने वाला बहत्तरवां देश बन गया है? आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि सऊदी अरब आईएसए का हस्ताक्षर करने वाला तिहत्तरवां देश बन गया है, तो आपको बताना है कि बहत्तरवां देश कौन सा है। तो बहत्तरवां देश बना है अर्जेंटीना। मैंने आपको पहले बताया था कि अर्जेंटीना, जो पिछली वाली वीडियो मैंने फरवरी थर्ड वीक की दी थी उसमें बताया था कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर साइन करने वाला विश्व का बहत्तरवां देश बन गया और सऊदी अरब तिहत्तरवां देश है। आपको पता होगा आईएसए का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है, जो कि विश्व की मात्र एक सेंटर इंडिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कालिया छात्रवृत्ति योजना शुरू की है? तो आपको पता होगा किसानों के लिए कालिया स्कीम शुरू किया था ओडिशा की सरकार ने। अब किसानों के बच्चों के लिए कालिया छात्रवृत्ति योजना शुरू की है ओडिशा की सरकार यानी नवीन पटनायक और वहाँ के राज्यपाल professor Ganeshi Lal. Next question, हाल ही में किसे सियोल शांति पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है? तो सियोल शांति पुरस्कार वाले पाने वाले भारत के पहले व्यक्ति गए हैं, बन गए हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और इनको जो है सियोल शांति पुरस्कार मिला है। सियोल, सियोल का मतलब होता है ये आपकी राजधानी है दक्षिण कोरिया की, तो आपको यहाँ से पता चल जाता है ये पुरस्कार देने वाला देश जो है दक्षिण कोरिया ही है। और नरेंद्र मोदी भारत के पहले व्यक्ति बन गए हैं ऐसा पुरस्कार पाने वाले सियोल शांति, और दुनिया के चौदहवें व्यक्ति बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 22 फरवरी को किस राज्य सरकार ने छः चार सौ छियासठ करोड़ रुपए की खुशी योजना लॉन्च की है? तो खुशी योजना भी जो है ओडिशा की सरकार ने, नवीन पटनायक ने लॉन्च किया है खुशी योजना। इस योजना के तहत स्कूली जो छात्राएं हैं उनको फ्री सैनिटरी नैपकिन प्रदान किए जाएंगे। खुशी योजना के तहत जो स्कूल में पढ़ती छात्राएं बच्चियां हैं उनको फ्री सैनिटरी नैपकिन प्रदान किया जाएगा। ये उड़ीसा की सरकार ने लॉन्च किया है खुशी योजना। नई दिल्ली, अब अभी अभी कहाँ पर waste to wonder, waste to wonder park का उद्घाटन किया गया? इसका सही ऑप्शन है नई दिल्ली। तो दोस्तों वेस्ट टू वेंडर जो पार्क है इसकी क्या खासियत है कि इसमें 150 टन कचरे का इस्तेमाल करके जो दुनिया के सात अजूबे हैं उनकी कलाकृति, उनकी आकृतियां बनाई गई है। कितना? 150 टन कचरे का इस्तेमाल करके वेस्ट टू वेंडर पार्क जो कि नई दिल्ली में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने एआई पर आधारित दुनिया की पहली महिला न्यूज एंकर पेश कर दिया है?
तो एआई मतलब इंटेलिजेंसी पर जो कृत्रिम इंटेलिजेंसी है, आर्टिफिशियल एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंसी, तो इस पर आधारित दुनिया की पहली महिला न्यूज एंकर किस देश ने पेश कर दिया है? दोस्तों क्या होता है, अमूमन अमूमन आप लोग देखते होंगे टीवी पर जो पत्रकार बोलते हैं महिला या पुरुष, वो मानव होते हैं, ह्यूमन होते हैं, लेकिन अब किस देश ने रोबोटिक महिला बना दिया है और वो न्यूज़ एंकर बन गई है? तो इसका सही उत्तर है चाइना ने। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ऐसा करने वाला पुरुष में पुरुष robot news anchor artificial intelligence का कौन सा देश बन गया, तो वो भी चाइना है। मतलब महिला और पुरुष दोनों को ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के तहत न्यूज़ एंकर बनाने वाला देश बन गया है चाइना। चाइना की राजधानी है बीजिंग और वहाँ के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य पुलिस ने देश का पहला मानव सदृश रोबो रोबोकॉप शामिल किया है? तो इसका सही उत्तर है केरल। केरल की सरकार ने केरल की सरकार ने केरल की पुलिस ने देश का ऐसा पहला मानव सदृश रोबोकॉप अपनी पुलिस सहायता में शामिल कर लिया है और ये जो है मानव की गतिविधियों पर ध्यान रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, EPFA ने भविष्य निधि जमा पर मिलने वाली ब्याज राशि को 2018-19 के लिए कितने प्रतिशत बढ़ा दिया है? EPFA ने भविष्य निधि जमा पर मिलने वाली ब्याज राशि को 2018-19 के लिए बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया? तो अब बढ़ाकर आठ दशमलव छः पाँच कर दिया है। पी एफ जो आपका कटता है, जो सरकारी जॉब करते हैं उनमें जो पी एफ कटता है उसमें जीरो पॉइंट वन प्रतिशत की वृद्धि करके आठ दशमलव छः पाँच कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में त्रिपुरा के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किस शहर में हुआ? तो त्रिपुरा के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन अगरतला में हुआ, जो कि त्रिपुरा की राजधानी भी है, और उस मेगा फूड पार्क का नाम सिकैया मेगा फूड पार्क है। सिकैया मेगा फूड पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 21 फरवरी से ISSF world cup 2019 का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो इसका जो ISSF world cup, इसका पूरा नाम होता है international shooting sports federation, international shooting sports and federation ISSF का जो 2019 में आयोजन हो रहा है वो नई दिल्ली भारत में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2019 के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो आपको बताना है, चार विकल्प दिए हैं, इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला, आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2019 नई दिल्ली में आयोजित हो रहा है, बिल्कुल सही, मैंने आपको बताया ऊपर। दूसरा, अपूर्वी चंदेला ने 10 मीटर एयर राइफल प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है, ये भी आपका सही है। तीसरा, सौरभ चौधरी ने 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है, ये भी आपका सही है। यानी आपको तीनों ऑप्शन सही होते हुए उपरोक्त डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है doctor Divya Karnad. Doctor Divya Karnad को फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। हाल ही में बीसीसीआई का पहला लोकपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो बीसीसीआई दोस्तों, बीसीसीआई का पूरा नाम होता है board of control cricket in India, जिसका मुख्यालय मुंबई में है और बीसीसीआई के पहले लोकपाल डी के जैन बन गए हैं। डी के जैन। अगर आपसे पूछा जाए कि बीसीसीआई के चेयरमैन अध्यक्ष कौन है तो उनका नाम है सी के खन्ना। आपको पहले ऑप्शन में दिख रहे होंगे सी के खन्ना। सी मतलब चेयरमैन, सी से होता है चेयरमैन और सी का सी के खन्ना है, और वैसे ही लोकपाल का तो डी से हो जाएगा, तो जो बाद में आ जाए वो लोकपाल है और पहला हुआ है डी के जैन लोकपाल बीसीसीआई का। नेक्स्ट क्वेश्चन, 24 फरवरी को पीएम नरेंद्र मोदी ने कहाँ से पीएम किसान योजना का शुभारंभ किया? पीएम किसान का मतलब होता है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इसकी शुरुआत हुई है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से। कब शुरुआत हुई? 24 फरवरी। 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम किसान योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से किया। और इसमें जो क्या होगा कि जिनके, जिन किसानों के पास 2 हेक्टेयर से कम भूमि है उनको 6000 रुपये सालाना दिया जाएगा और 2000 के किस्त में दिया जाएगा। और 24 फरवरी को पहले जो है डायरेक्ट अकाउंट में किसानों के पास पैसे पहुंच गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, 24 फरवरी को wrestling federation of India WFI मतलब रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है बृजभूषण शरण सिंह। ये जो है गोंडा से सांसद रहे हैं और मौजूदा समय में सांसद हैं भी ये बीजेपी से, भारतीय जनता पार्टी से, और इन्हीं को wrestling federation of India WFI का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एशियाई हॉकी महासंघ द्वारा 2018 के लिए player of the year awards किसे सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है मनप्रीत सिंह। भारत के हैं मनप्रीत सिंह और इन्हीं को ही player of the year award 2018 के लिए सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि 2018 का जो हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था ये उड़ीसा के कलिंगा स्टेडियम में हुआ था, जिसमें बेल्जियम ने नीदरलैंड को हराकर बेल्जियम ने वर्ल्ड कप अपने नाम किया था हॉकी का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद ने निर्माणाधीन आवास संपत्तियों पर कर दरों को 12% से घटाकर कितना कर दिया? तो ये जो कर दिया है 5%। निर्माणाधीन आवास संपत्ति जिनका भी होगा, निर्माण कार्य चल रहा होगा, पहले उस पर 12% का टैक्स लगता था जीएसटी, लेकिन अब घटाकर उसको 5% कर दिया गया। जीएसटी का पूरा नाम होता है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स और इसको लागू हुआ था भारत में 1 जुलाई 2017 को। विश्व में जीएसटी लागू करने वाला देश का पहला, विश्व का पहला देश बन गया था फ्रांस उन्नीस सौ चौवन में, और भारत का पहला राज्य असम है जहां जीएसटी लागू हुई। आप कमेंट करके बताइए कि भारत का आखिरी राज्य कौन सा है जहां सबसे अंत में जीएसटी लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 फरवरी को पीएम नरेंद्र मोदी ने कहां पर राष्ट्रीय युद्ध स्मारक यानी नेशनल वार म्यूजियम का उद्घाटन किया, नेशनल वार मेमोरियल का उद्घाटन किया? तो इसका सही उत्तर है नई दिल्ली में। आपको बता दें कि इंडिया गेट के पास में 176 करोड़ रुपए की लागत से बनी ये नेशनल वार मेमोरियल का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। और आज़ादी के बाद जितने भी जवान, जितने भी सैनिक शहीद हुए हैं, उन सभी के नाम इस नेशनल वार मेमोरियल में मिलेंगे आपको। तो कभी भी आप दिल्ली आइएगा तो वहाँ जरूर घूमने जाइएगा, अच्छी चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी अभी अफगानिस्तान देश ने चाबहार बंदरगाह के माध्यम से चाबहार एयर, चाबहार पोर्टलैंड बंदरगाह के माध्यम से भारत को निर्यात शुरू कर दिया है। यह पोर्ट स्थित है कहाँ पर? ईरान में। ईरान में है दोस्तों चाबहार बंदरगाह, और ईरान ने ही भारत में विकसित किया है चाबहार बंदरगाह को सामान को आयात एवं निर्यात के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्यानवे ऑस्कर अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किससे मिला? मैं आपको ऑस्कर की वीडियो बना चुका हूँ, जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग ऊपर जाएँ, प्लेलिस्ट खोलें और उसमें जो है डेली करंट अफेयर्स में आपको मिलेगा ऑस्कर की मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें 15 महत्वपूर्ण प्रश्न बताए हैं। तो यहीं से प्रश्न है कि इक्यानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार किसे दिया गया? तो इसका सही उत्तर है ग्रीन बुक। ग्रीन बुक को इक्यानवेवां ऑस्कर अवार्ड का 2019 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुनी गई ग्रीन बुक। आपको बता दें वहीं रोमा की अगर बात की जाए तो वाफ्टा पुरस्कार में रोमा को सर्वश्रेष्ठ फिल्म और बोहेमियन रैप्सोडी को छिहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में बेस्ट फिल्म के रूप में नॉमिनेट किया गया। आपसे अगर कहा जाए बेस्ट एक्टर तो तीनों प्लेटफॉर्म पे ग्रीन बुक, रोमा और इनको तीनों प्लेटफॉर्म पे एक ही एक्टर है, रामी मालेक को बेस्ट एक्टर का खिताब दिया गया। और ये जो है लॉस एंजलिस में अमेरिका में जो है ऑस्कर अवार्ड्स का वितरण हुआ था और ये इक्यानवे नंबर का वितरण था ऑस्कर का। मैंने आपको बताया था ऑस्कर वाली वीडियो आप लोग जाके देख लीजिए, वहाँ से एक दो क्वेश्चन आपके आएंगे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में निम्न में से किस देश ने अपना पहला चंद्र लैंडर प्रक्षेपित किया है? तो इसका सही उत्तर है इजराइल। इजराइल की राजधानी जेरूसलम है। इजराइल ने अपना पहला चंद्र लैंडर प्रक्षेपित किया है स्पेस में, उसका नाम है बेरेसेट, बेरेसेट, बेरेसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देश भर में रेलवे में चल रहे काम के बारे में लोगों को जानकारी देने के लिए पीयूष गोयल ने कौन सा डैशबोर्ड लॉन्च किया है? भारत के रेलवे एवं कोयला मंत्री पीयूष गोयल ने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम है डैशबोर्ड। ये क्या करेगा कि देश भर में जितना भी रेलवे का काम चल रहा है उसको लोगों के बारे में उस डैशबोर्ड एप्लीकेशन से जानकारी मिल जाएगी। तो ये जो है उस एप्लीकेशन का क्या नाम है? उसका नाम है रेल दृष्टि। रेल दृष्टि लॉन्च किया है भारत के रेलवे एवं कोयला मंत्री पीयूष गोयल जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, शराब की तस्करी का रोकथाम के लिए प्रशिक्षित, अ, ट्रेंड कुत्तों, ट्रेंड डॉग्स मतलब प्रशिक्षित कुत्तों को तैनात करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? आपको पता होगा कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी हो गया है, तो बिहार में इसलिए बिहार की सरकार ने फैसला लिया है कि जो भी शराब पिएगा उनको पता करने के लिए ट्रेंड डॉग्स को व्यवस्था किया है, प्रशिक्षित कुत्तों की व्यवस्था किया है, और ऐसा करने वाला ये भारत का पहला राज्य बन गया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप लोग याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? इसका सही उत्तर है 28 फरवरी को। आप सबको पता होगा कि आप लोग साइंस एग्जीबिशन करते थे, विज्ञान प्रदर्शनी, विज्ञान कला दिखाते थे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में। तो इस तरीके से आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। आपको मैं एक प्रश्न देता हूँ, उसको करने के लिए आपको एक कमेंट करके बताना है कि जो विज्ञान दिवस है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है, वो किसकी जयंती के रूप में मनाया जाता है। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करिए, जितना ज़्यादा जानते हैं उतना ज़्यादा लिखिए। आपके लिए क्वेश्चन है कि 15 फरवरी को P M S Y M, P M S Y M, question को ध्यान से पढ़िएगा, ये पीएम किसान योजना नहीं है, ये पी एम एस वाई एम, ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना है। तो इसके तहत जो लागू हुई योजना, इसकी, इसमें मजदूरों को कितने रुपए मासिक पेंशन का प्रावधान है। मैंने आपको पिछली वीडियो में कराया था कि जो पी एम एस वाई एम, मैंने आपसे पूछा था वाई का मतलब क्या होता है, तो वाई का मतलब होता है योगी। तो प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना जिसको प्रधानमंत्री मोदी जी ने लॉन्च किया है, तो इसमें मजदूरों को महीने में कितनी धनराशि दी जाएगी, आपको कमेंट करके बताना है। आपके पास ऑप्शन स्क्रीन पर दिख रहे हैं, 2000, 3000, 4000 और 6000। तो आपको कमेंट करके बताना है, जितना आप जानते हैं पी एम एस वाई एम के बारे में उतना ज़्यादा आप लिखिए। और आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा The_Fire Study, इस चैनल को सब्सक्राइब जो लोग नहीं किए हैं आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आज मैं दोस्तों शाम को एक बहुत ही रोमांच रोमांचक वीडियो लाने वाला हूँ, आपको देखकर मज़ा आ जाएगा। और उसमें से दो प्रश्न तय हैं, एकदम आने ही आने हैं। मैं जितने भी टॉपिक शाम में करा रहा हूँ, समझ लीजिए वो रामबाण है, उसको आप एक घोल बनाइए और अपने दिमाग में घुसा लीजिए। आज जो आपकी शाम की वीडियो आने वाली है वो चुनाव के ऊपर आने वाली है। चुनाव यानी निर्वाचन, इलेक्शन, जितना भी इसको आप कह लीजिए, ये भारत में जो चुनाव हो रहा है सत्रहवीं लोकसभा का, जिसमें सात चरण में मतदान हो रहा है, ग्यारह अप्रैल से लेकर बीस मई तक जो चुनाव की प्रक्रिया है और तेईस मई को जो आपका रिजल्ट आना है, सारा प्रोसेस के बारे में, प्लस संविधान में जो संशोधन हुआ है, संविधान में किस आर्टिकल में है, कौन कौन से संविधान संशोधन हुए हैं, पंचायती राज व्यवस्था कैसे आई, स्थानीय स्वशासन क्या होता है, इसके जनक कौन है, भारत का कौन सा राज्य है जो पहली पंचायती राज लागू किया, इन सब के प्रश्नों का जवाब आपको आज मैं फिफ्टी टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस लेके आ रहा हूँ रात को नौ बजे वाली क्लास में। आप वहाँ जो लोग आके देख लीजिएगा। और जिन लोगों ने वीडियो को लास्ट तक देखा है, इसका मतलब वीडियो उनको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दे जरूर। दोस्तों आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं वीडियो को, क्या बात है, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। आप लोग अगर लाइक नहीं कर रहे हैं तो कमेंट करके बताइए, मैं और सुधार करूँ, क्या प्रॉब्लम आ रही है आपको। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आती है, आप वीडियो लाइक कर दीजिए। जो लोग नहीं जानते हैं लाइक करना, तो ऊपर वहाँ लाइक और डिसलाइक का बटन होता है, तो लाइक पर एक बार क्लिक करके छोड़ दीजिए, वीडियो लाइक हो जाएगी। और सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग The Fire Study को, अच्छी लगी तो, नहीं तो कोई बात नहीं। तो शाम की रात में जो क्लास आने वाली है नौ बजे, वो चुनाव के ऊपर आएगी, जिसमें पचास महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे और किसी भी एग्जाम में वो आपके दो प्रश्न वहाँ से आने हैं, आरआरबी, एनटीपीसी, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग आदि सभी परीक्षाओं में। तो वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए The Fire Study चैनल को। आपसे मिलते हैं रात को नौ बजे चुनाव वाली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।